हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर। आज तारीख अगर हम बात करें तो 11 नवंबर की है। इसमें मैं डेली बेसिस पे द हिंदू का एडिटोरियल्स को मैं हिंदी मीडियम को लेके थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ अपनी तरफ से कि मैं हम लोग काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करें और आने वाले टाइम में डेफिनेटली हम लोग भी काफ़ी अच्छे से जो है इम्प्रूव करेंगे। अभी टाइमिंग का थोड़ा स्लॉट क्लैशेस है, मतलब मेरे साथ ये है कि मैं लाइक फाइव ए एम अगर इन the in the evening में मैं अभी वेकअप हो रहा हूँ तो मेरे लिए फिर अगर बात करें तो मुझे पाँच साढ़े पाँच घंटे लग जाते हैं द हिंदू को पढ़ के बाद को एक्सप्लेन करने में। तो ये चीज़ें धीरे धीरे हम टाइम मैनेजमेंट को लेके हम आगे बढ़ेंगे। आज के एडिटोरियल की बात करूँ तो दोस्तों, एक एडिटोरियल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये विमुद्रीकरण के ऊपर यानी कि डी मोनेटाइजेशन के ऊपर जो है बताया गया है। ये अगर हम बात करें तो डायरेक्ट आपका अगर हम बात करें तो जीएस पेपर टू से आ सकता है, पॉलिसीज से, या फिर जीएस पेपर थ्री के डायरेक्ट इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव के हिसाब से भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है। अगर, अगर जैसे कि पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स के हिसाब से भी इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि जीएस पेपर टू और साथ में जीएस पेपर थ्री में कहीं पे भी ये इसको उठा के रखा जा सकता है। क्वेश्चन इस एडिटोरियल की थीम यही है कि देखो, जो ये एडिटोरियल जब आप पढ़ेंगे तो आपको ये पता चलेगा, एक नैरेटिव सेट किया गया है, यानी कि आख्यान के बारे में बात करी गई है। आख्यान में ये बोला गया है कि लाइक नैरेटिव्स मतलब ये बोली गई है कि डीमोनेटाइजेशन ज़रूरी नहीं कि हर एक देश में सफल हो। जैसे भारत के परिप्रेक्ष्य में देखें तो कहीं ना कहीं डीमोनेटाइजेशन वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी गड़बड़ हुई और इसने जो परिणाम देने थे वो उस तरह के नहीं दिए। हालांकि उसके बाद कुछ इम्पैक्ट्स, पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हमें ये देखने को मिले कि भाई हमारी मतलब मैक्सिमम लोग फ़ोन पे, पेटीएम ये सब करने लग गए। तो डिजिटल अगर बात करें, डिजिटल करेंसी का एक दौर भी स्टार्ट हो गया। अब तो अब तो मैक्सिमम पेमेंट अब बात करें तो हम लोग यूपीआई के थ्रू भी करते हैं, तो बोल सकते हैं पॉजिटिवनेस भी आई। तो हालांकि जिस मकसद से मकसद के साथ मतलब कि इसको जो किया गया था विमुद्रीकरण, वो उस पर मतलब कि सफल नहीं रहा, क्योंकि मोदी जी का मानना ये था, देखिए, और आपने ये भी देखा इसके बाद फिर मोदी जी का ये भी मानना था कि लाइक हम अगर डीमोनेटाइजेशन कर रहे हैं रात बारह बजे से जो भी है आए थे वो सडनली उन्होंने चार घंटे के अंदर नोट बंद कर दिए थे। तो उसमें फिर ये भी बोला गया था कि जैसे कि फॉर एग्जांपल कि भाई ये जो है बेसिक काले धन को मतलब वापस लेके आएगा और ये सारी चीज़ें करे, बड़ी बड़ी बातें मतलब कि करी गई थी। एट द एंड जब आरबीआई एक साल के बाद जब आरबीआई की रिपोर्ट आई तो उन्होंने ये बोला कि 99.3% जो नोट है वो वापस आ चुके हैं उनके पास। आप समझे मेरी बात को, यानी कि अगर 100 में से अगर 0.7 नोट ही सिर्फ उनको नहीं मिले, बाकी 99.3% उनको नोट वापस मिल गए हैं, परसेंटेज की मैं बात कर रहा हूँ। तो अगर इस केस में अगर ये बोलते कि 80% नोट वापस मिलते हैं आरबीआई को, तो मैं कह सकता हूँ कि हाँ डीमोनेटाइजेशन 20% लगाम लगी तो फ़ायदा हुआ। लेकिन इस केस में 99.3% जो है नोट वापस आ गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं हमारा डीमोनेटाइजेशन जो है बिल्कुल फेल हो गया। एक तो ये बात हो गई। फिर इसी एडिटोरियल में जब आगे बढ़ा जाता है तो उसमें ये समझ में आता है कि ठीक है फेल तो हुआ, लेकिन इसके कॉन्सेंस क्या थे, इसका इम्पैक्ट क्या हुआ इकोनॉमी में।
इस पर बात करी गई, कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स भी निकाले गए कि हाँ इससे हमें जो मैं जैसे मैंने बताया कैशलेस इकोनॉमी हुई, रियल स्टेट्स में प्राइसेस कम हो गए, तो जिसके कारण फिर मतलब ऑफकोर्स लाइक पैसे की जो तेज़ी थी वो ख़त्म हो गई। तो ये सब मतलब पूरा पूरा एडिटोरियल इसी के ऊपर मतलब बात कर रहा है और एक बैलेंस कंक्लूजन की तरफ लेके आया है कि ये भी बोल के गया है कि ये सडनली वाले जो एक्शंस होते हैं वो इकोनॉमी को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं। तो इन्होंने सजेशन ये दिया है कि इस तरह के पॉलिटिकल अगर डिसीजंस लेने के लिए पहले एक बार मतलब कि मार्केट को रिसर्च कर लेना चाहिए अच्छे से, जब उसके बाद जो है मतलब कि पॉलिटिकल डिसीजंस मतलब कि पॉलिटिकल डिसीजंस करने चाहिए। सडनली किए गए पॉलिटिकल डिसीजंस अगर हम बात करें तो काफ़ी ज़्यादा जो है लाइक बहुत बड़ा इशू हो सकता है। जैसे कि हमने देखा था नोटबंदी में गरीबों के पास पैसे नहीं थे, उस समय नोटबंदी करी गई कि जिस समय सडनली लोगों के पास पैसा नहीं था, लोग मार्केट क्यू में लग गए वो पैसे निकालने के लिए, क्यों क्या करें, पैसा तो चाहिए कहीं ना कहीं चीज़ों करने के लिए। तो उसमें बहुत ज़्यादा फिर प्राइवेट कंपनीज को भी फ़ायदा हुआ, जैसे पेटीएम रातों रात उसमें हम मान के चलिए मतलब वन मिलियन प्लस डाउनलोड्स हो गए थे, ठीक है। तो उस कंडीशन में ऐसे जो बड़ी बड़ी जो लाइक जो डिजिटल पेमेंट वाली कंपनियां थी उनको मतलब कि अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ। तो कहने मतलब इसी एडिटोरियल को हम थोड़ा सा एक ब्रीफ में डिस्कस कर लेते हैं, हालांकि ट्रांसलेशन काफ़ी ज़्यादा हमने किया है और जस्ट मैं इसको एक ब्रीफ में लेके जो है चीज़ों को लेके चलता हूँ। तो दोस्तों क्वेश्चन यहाँ से ये निकल सकता है कि काले धन से निपटने के लिए विमुद्रीकरण एक शक्तिशाली लेकिन अस्थायी दवा है, टिप्पणी करें। क्वेश्चन यहाँ से बेसिकली यही निकाला जा सकता है कि आखिर क्वेश्चन ये कह रहा है कि काले धन से निपटने के लिए विमुद्रीकरण एक शक्तिशाली है, मतलब शक्तिशाली एक टूल है हमारे पास, एक शस्त्र है, लेकिन कहीं ना कहीं ये परमानेंट नहीं है, ये टेम्परेरी काम है, परमानेंट काम यहाँ पे नहीं है, इसको टिप्पणी हमें जो है करनी है। अगर हम बात करें खबरों में क्यों, क्योंकि लोकप्रिय आख्यान का मतलब था नैरेटिव्स, यानी कि जिस तरह से जो जिस तरह से हमारे पीएम मोदी ने जैसे नैरेटिव्स दिया कि आज के बारह बजे के बाद नोट बंद, तो इस तरह की चीज़ों को हम आख्यान कहते हैं। आर्थिक नीति निर्माण में बहुत मतलब कि काफ़ी बड़ी भूमिका अगर हम बात करें तो जो लोकप्रिय आख्यान होते हैं जैसे कि अभी हुआ था, तो आर्थिक निर्माण में मतलब कि आर्थिक नीति निर्माण में काफ़ी बड़ी जो है भूमिका निभाते हैं। फिर दूसरा ये भी देखा गया कि भाई इसकी पृष्ठभूमि में देखें तो आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को मंत्री ने घोषणा करी थी कि पाँच सौ और हज़ार के नोट जो है बिल्कुल अमान्य हो जाएंगे रात बारह बजे से। फिर सरकार ने दो हज़ार रुपये और पाँच सौ रुपये के नए नोट पेश किए गए। उस समय ये ये बोला कि पाँच सौ रुपये और हज़ार रुपये के जो है नोट बिल्कुल जो है बेसिकली जो है बंद कर दिए गए थे। हालांकि cheque, demand draft, credit, debit card के माध्यम से जो भी ऑनलाइन पेमेंट हो रही थी उसके थ्रू पैसे की स्वीकृति ली जा रही थी, लेकिन कैश की जो बात है, पेटी कैश की जो बात है, उसको जो है बिल्कुल रोक दिया गया था। फिर विमुद्रीकरण और इस एडिटोरियल में ये बताया गया कि विमुद्रीकरण और लोकप्रिय आख्यान में मतलब क्या एक संबंध हमें थोड़ा सा देखने को मिलता है, ये इसके बारे में थोड़ा सा इस एडिटोरियल में चर्चा करी गई। इन्होंने बोला कि दो हज़ार सोलह में भारत में उच्च मूल्य मतलब उच्च मूल्य वाली मुद्रा का विमुद्रीकरण दोषपूर्ण आख्यानों पर आधारित नीति का एक उत्कृष्ट मामला जो हमें देखने को मिला, यानी कि दोषपूर्ण थी एक तरह से। सडनली किसी चीज़ को बंद कर देना तो कहीं ना कहीं आप पूरे ऑल ओवर इंडिया की बात कर रहे हैं जिसमें एक सौ तीस प्लस करोड़ उस समय एक सौ पैंतीस प्लस करोड़ मतलब पॉपुलेशन थी, और सडनली इस तरह से चंगा, क्योंकि देखिए जो चीज़ें बंद करी गई थी, कहीं ना कहीं अगर लोगों को पता होता कि हाँ नोट बंद होने वाले हैं तो कुछ कर दे, बस सडनली किसी चीज़ को बंद कर देना, वो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा एक इशू जो हमें देखने को मिल रहा था। फिर कहीं ना कहीं एक तरह से ये कहानी जो ये लोकप्रिय जो कहानी जो, जो इस एडिटोरियल में बोली गई है इस, इस विमुद्रीकरण को, ये कहीं ना कहीं मिथक पर आधारित थी। जिस तरह से हमने सोचा उस तरह से हमें चीज़ें नहीं मिली। गलत तरीकों से अर्जित धन को करेंसी नोटों सोने के ढेर पे बेसिकली लोग जमा कर लेते हैं, आपको पता होगा। चाहे जैसे देखिए आपने देखा होगा कि एक, एक एमपी में एक आईएएस थे जिनके पास 1200 करोड़ रुपए का एक कैश मिला था। उनके आई थिंक हस्बैंड भी आईएएस थे, उनकी वाइफ भी आईएएस थी, मतलब कि पति पत्नी दोनों आईएएस थे। तो उनके पास 1200 करोड़ रुपए का एक काला धन कुबेर का खजाना इनकम टैक्स को मिला था। तो उस कंडीशन में अगर वो चीज़ें मिलती तो अच्छा रहता, लेकिन ऐसा यहाँ पे कुछ नहीं हमें जो देखने को मिला। और दूसरा जो ये जो ये बेसिकली जो बड़े-बड़े अधिकारी या फिर बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस जो अगर होते हैं, ये बेसिकली चीज़ें कैश में या गोल्ड में रखते हैं या फिर प्रॉपर्टी में। ये इन तीन चीज़ों में सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो चीज़ों को सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, या फिर कैश में करेंगे या गोल्ड में करेंगे या फिर प्रॉपर्टी में, यानी कि सीजीपी, या जिसको हम बोलते हैं सीजीपी के नाम से भी शॉर्ट फॉर्म के तौर पे जो हम समझते हैं। तो सीजीपी में यही होता था कि भाई ठीक है लोग आए और उसमें वहाँ पे जाके चोरी छुपे किया, अलमारी बंद करी, ये सब का तो, तो कहीं ना कहीं इसका इसको तोड़ने के लिए ही अगर हम बात करें तो विमुद्रीकरण को जो है लेके आए थे। मतलब कहने मतलब यही है कि भाई जो ब्लैक मनी है उसको हम वाइट मनी में कन्वर्ट करें ताकि जिनके पास ब्लैक में पैसा है उनको टेंशन दी जाए और ब्लैक मनी को ख़त्म किया जा सके, राइट। फिर काले धन को इस तरह से कार्रवाई मनोवैज्ञानिक रूप से गहरी संतुष्टि देने वाली, क्योंकि काले धन की कहानी लगभग हमेशा एक नैतिक दृष्टि से भी करी जाती है। यानी कि भाई नोटों को बंद करना एक तरह से नैतिक कारण भी माना गया कि नहीं भाई हमें जो समांतर व्यवस्था को ख़त्म करना है। समांतर व्यवस्था मतलब दोस्तों, समांतर अर्थव्यवस्था का मतलब ये होता है पैरेलल इकोनॉमी का मतलब कि जब वाइट मनी और ब्लैक मनी से एक साथ चलती हैं, तो उन्होंने ये सोचा कि पैरेलल इकोनॉमी को ख़त्म करने के बाद हम जो है लाइक हम सीधी सीधी मतलब कि हम एक वाइट मनी वाली इकोनॉमी को लेके आएंगे और ये सारी चीज़ें जो है इसमें हम इसमें जो है बेसिकली बताने की कोशिश करी गई। फिर आख्यान इस तथ्य की उपेक्षा भी करती है काला धन वास्तव में छोटी मात्रा को छोड़कर नगद में नहीं रखा जाता, लेकिन ज़्यादातर अचल संपत्ति और अन्य संपत्ति के माध्यम से भी जमा किया जाता है। फिर जो बड़े-बड़े जो ये आख्यान होते हैं, जो ये नैरेटिव्स होते हैं, जो जिस तरह से अगर मान लीजिए पीएम मोदी ने बोला नोटबंदी वाला, नोटबंदी वाला सीन, तो उसमें ये इस तथ्य की भी उपेक्षा करी गई थी, मतलब उपेक्षा होती है कि काला धन वास्तव में जरूरी नहीं कि सिर्फ मतलब लोग जो, जो कैश में ही रखते हैं, जरूरी नहीं कि चीज़ें कैश में रखते हैं, वो लोग अचल संपत्ति में भी चीज़ों को ज़्यादातर रखते हैं, जैसे गोल्ड हो गया, ठीक है, डायमंड्स हो गए, ठीक है, आपका सिल्वर हो गया, और भी जो प्रीशियस मेटल्स हो गए, प्लेटिनम हो गया। तो बेसिकली उस चीज़ों पे सबसे ज़्यादा अन्य संपत्ति के मतलब कि उसमें जो है बेसिकली जो है रखा जाता है। फिर दूसरा ये भी बोला गया कि हालांकि भ्रष्टाचार पर आपराधिक गतिविधियों में से होने वाली आय काला धन है, अधिकांश काला धन पूरी तरह से कानूनी गतिविधियों के माध्यम से अर्जित किया जाता है, हालांकि कर अधिकारियों को इसकी घोषणा नहीं की जाती। यानी कि कहने का मतलब यह है कि ब्लैक मनी वह मनी होती है, काला धन वह धन होता है जिसको मतलब घोषित आय नहीं कहा जाता। मतलब जिसपे देखिए काला धन बेसिकली उसी को बोला जाएगा जिस पे इनकम टैक्स नहीं दिया जाता। मतलब जो आप चीज़ अर्जित कर रहे हैं as per the rules, government के रूल्स के हिसाब से, लेकिन आप उसका टैक्स पे नहीं कर रहे हैं। Even if you are running a business and if you are no not paying any taxes, तो अगेन आप भी एक तरह से ब्लैक मार्केटिंग में ही आएंगे, मतलब ब्लैक मनी के अंदर ही आएंगे। तो इन सब चीज़ों को मतलब कि ये मतलब कि जो बेसिकली यही जो है बेसिकली अगर बात करें तो डेफिनेशन यहाँ पे जो है बताई गई है। साथ ही इस कहानी में यह भी शामिल है कि इस तरह के उपाय से आतंकवाद के वित्त पोषण को रोककर आतंकवाद का समाधान हो जाएगा। इन्होंने ये भी सोचा कि भला हम ठीक है भाई डीमोनेटाइजेशन कर देते हैं ताकि हम आतंकवाद के ऊपर, आपको पता है कि मतलब पाकिस्तान से हमें जो है आतंकवाद मतलब कि वहाँ से आतंकवाद ज़्यादा आता है, तो इसको भी रोकने के लिए, क्योंकि आतंकवाद आतंकवादी के लिए क्या चाहिए भाई, डेफिनेटली उनको भी कैश चाहिए, तो वो कैश भारतीय करेंसी में रखते हैं और फिर इसके फिर यहाँ पे जो है हमारे देश के अंदर जो आतंकवाद की गतिविधियों को मतलब प्रोत्साहित करते हैं। फिर समय बीतने के साथ ही आख्यान के काले धन और नकली मुद्रा से डिजिटल कैशलेस भुगतान पर ध्यान केंद्रित करना शुरू कर दिया और ये महसूस किया गया कि यह एक विफलता थी। जब चीज़ें जब क्योंकि देखिए इससे पहले भी इससे पहले भी दो बार अगर हम बात करें तो विमुद्रीकरण हुआ है भारत के अंदर, लेकिन उस समय इंटरनेट नहीं था। ध्यान से समझना, उस समय दोस्तों इंटरनेट बिल्कुल नहीं था, पैकेज इस तरह का फ़ोन्स भी नहीं थे, लेकिन अब जो डिजिटल जो ये मतलब किया गया तो अब चीज़ें इंटरनेट पैकेज हमारे सस्ते हो गए थे, चीज़ें हमारी सस्ती थी, तो उसके कारण कहीं ना कहीं ये एक विमुद्रीकरण जो है बिल्कुल एक असफल के तौर पे जो है माना गया था। फिर दूसरा, जब इनको ये लगा कि चीज़ें असफल हो रही हैं तो इन्होंने आख्यान यानी कि इसी मुँह इसी मतलब कि नैरेटिव को फिर कायम रखने के लिए राष्ट्रवादी देशभक्ति की अपील भी करी गई कि नहीं मोदी जी अच्छे हैं, मोदी जी ने अच्छा किया, विमुद्रीकरण हुआ, बहुत अच्छी बात है। तो एक देशभक्ति की तरफ भी इस मतलब कि इसी टॉपिक को आगे जो है बेसिकली अगर हम बात करें तो फिर मतलब कि देखें तो थोड़ा सा घुमाया गया। हालांकि लोगों के कष्ट दर्द को जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया कि जो बड़े लोग लंबी कतारों में लगे हुए थे उनकी पीड़ा के बारे में कोई भी इस चीज़ के बारे में ज़्यादा इवन मीडिया ने भी हाइप नहीं किया, मीडिया भी जो पेड मीडिया की तरफ आगे बढ़ती चली गई और सिर्फ वही चीज़ें दिखाने लग गई जो गवर्नमेंट कर रही है। तो ये भी कहीं ना कहीं अगर बात करें तो एक, एक तरह से हास्य पद्धति जो हमें जो देखने को मिलता है। फिर विमुद्रीकरण आख्यान द्वारा द्वारा दावा किए गए नैतिक आधार ने नीति की आर्थिक आलोचना और देखी और वास्तविकता को प्रभावित किया। विडंबना यह है कि विमुद्रीकरण नीति की विफलता कथा को बदलने के लिए प्रतीत नहीं होती और इसके परिमाण से उसकी विफलता के लिए भुगतान करने के लिए बहुत कम कीमत होती है। तो ये बेसिकली कहने का मतलब यहाँ पे यही बोला गया कि भाई विमुद्रीकरण जो विफलता अगर देखा जाए तो बिल्कुल विमुद्रीकरण जो होता है एक कहीं ना कहीं एक टाइमलाइन को बदलने की जो है कोशिश करी जाती है, लेकिन इस केस के अंदर मतलब कि कोई ज़्यादा बड़ी कीमत हमें नहीं देखने को मिली और कहीं ना कहीं हमारा विमुद्रीकरण जो है काफ़ी ज़्यादा जो है फेल होने की कगार पे था। तो विमुद्रीकरण को विफल अगर हम बात करें क्यों माना जाता है, तो इसके लिए कुछ प्रूफ दिखाए गए कि इन्होंने ये भी, ये भी बोला कि जैसे उन्नीस सौ छियालीस और उन्नीस सौ अठहत्तर में जो विमुद्रीकरण किया गया था दोस्तों, कहीं ना कहीं खराब परिमाणों के आधार पर किया गया था। यानी कि उस समय ठीक इकोनॉमी इतनी शट डाउन थी और इतना मतलब कि बूमिंग नहीं थी। आपको पता है उन्नीस सौ छियालीस में तो जब भारत आज़ाद भी नहीं हुआ था, उन्नीस सौ अठहत्तर में तो आपको पता है कि क्राइसिस आ गए थे, तो उसके कारण अगर विमुद्रीकरण करते तो ठीक है काम चीज़ें चल जाती हैं। लेकिन जिस समय इकोनॉमी पंप पे थी, पंप मतलब जब इकोनॉमी मतलब अपनी रफ्तार पे थी, हाँ भी जहाँ पे जहाँ पे नाइन नाइन परसेंटेज जो जीडीपी का जो है इकोनॉमिक ग्रोथ ले रही थी, तो उस कंडीशन उस कंडीशन में जब विमुद्रीकरण किया गया तो उससे एक, एक बोल सकते हैं कि व्यवधान काफ़ी ज़्यादा जो है बेसिकली जो पैदा हो गया था। फिर 2016 के बाद विमुद्रीकरण के घोषित उद्देश्यों में से बहुत कम काले धन भ्रष्टाचार को ख़त्म करने, कम नकदी और अधिक डिजिटल व्यवस्था की ओर बढ़ने लगे। और कहीं ना कहीं एक मतलब बोलते हैं ना कि जब चीज़ें टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ने लग गई तो लोगों ने काफ़ी सडनली फ़ोन पे, पेटीएम, ये सारी व्यवस्थाएं मतलब कि डाउनलोड करनी स्टार्ट कर दी, तो जिसके कारण हम बोल सकते हैं कि लोग डिजिटाइजाइज ज़्यादा हो गए, तो इससे भी कहीं ना कहीं एक, एक तरह से बुद्धि विमुद्रीकरण को काफ़ी बड़ा जो है झटका हमें जो है देखने को मिला था। और फिर फिर रिजर्व बैंक की एक रिपोर्ट ने ये भी बोला कि 99.3% जो है वो डेट मतलब उनके पास जो पैसे हैं जो बिल्कुल रिकवर कर दिए गए हैं, सिर्फ मार्केट में 0.7% ही जो पैसे उनको नहीं मिले हैं। यानी कि अगर बात करें तो आरबीआई का कहने का मतलब ये है कि अगर किसी के पास सौ रुपये हैं जिसमें से इकोनॉमी में नाइनटीन निन्यानवे रुपये तीस पैसे उनको मिल चुके हैं, सात पैसे ही सिर्फ जो नहीं मिले, जो इसको हम काली अर्थव्यवस्था के नाम से जो है जान सकते हैं। फिर इसी के जैसे फिर इन्होंने कुछ मूल्य भी बताया जो कि भाई ये लाइक इतने पाँच सौ और हज़ार के जो सबसे ज़्यादा नोट जो है इनको मिल गए थे उनको, और इसमें कोई ज़्यादा फ़र्क जो है मतलब कि इन्होंने ये भी बोला कि पाँच सौ और हज़ार के जो नोट होते काली मुद्रा में होते, तो लेकिन इससे भी कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखा, और इसमें जो है लाइक पाँच सौ हज़ार के नोट भी जो है आरबीआई को काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मिल गए थे। फिर साथ में ये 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 भी बोला गया कि भाई बड़ी कुशलता से मतलब अवैध नकदी मतलब भंडार को, काले धन को काफ़ी जल्दी ही मतलब कि एक तरह से बोले तो पॉजिटिव धन में कन्वर्ट कर दिया गया, यानी कि इसको वाइट मनी में जो बहुत जल्दी जो है मतलब कि कर दिया गया। और व्यक्तिगत कठिनाई, लंबी कतारें, ये सब बचत के नुकसान के बावजूद निर्णय की आलोचना करने में कुछ अस्पष्टता थी, यानी कि लंबी लंबी कतारें, साथ में व्यक्तिगत कठिनाइयाँ, बचत नहीं होना, तो ये सब कुछ इस तरह की जो हमें चीज़ें जो बेसिकली जो हमें कठिनाइयाँ हमें जो देखने को मिल रही थी। <clears throat> फिर इसके काले धन का जो विमुद्रीकरण का प्रभाव हमें ये देखने को मिलता है दोस्तों कि बेहतर कर अनुपालन, यानी कि बेटर बेटर टैक्स कंपाइलेशन। तो इसका मतलब यहाँ पे ये होता है कि लाइक देखिए इससे ये हुआ, मतलब इसका पॉजिटिव इंपैक्ट में हमें ये देखने को मिला, जहाँ पर हमारा जो टैक्स टू जीडीपी था वो काफ़ी कम था, उसको अब जो टैक्स टू जीडीपी वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया। इसका मतलब दोस्तों ये होता है टैक्स टू जीडीपी का मतलब कि कितने प्रतिशत लोग जो हैं, कितने प्रतिशत लोग जो हैं टैक्स पे करते हैं। तो टैक्स टू जीडीपी भी ज़्यादा इंक्रीज हो गया, तो जिसके कारण कहीं ना कहीं अब बात करें तो एक तरह से सुधार भी जो देखने को हमें जो है देखने को मिला। फिर रियल स्टेट की जांच भी हमें जो देखने को मिली, साथ में ये भी देखने को मिला कि रियल स्टेट में जो प्राइस थे, जो प्राइस थे जो पहले काफ़ी ज़्यादा अप थे, डीमोनेटाइजेशन का बिल्कुल डाउन हो गए, और उसके कारण जो है क्या नाम है जो एक, एक लाइक क्योंकि देखिए रियल स्टेट्स के अंदर लोग हाई नोट्स हाई नोट्स का काफ़ी ज़्यादा जो उपयोग करते हैं। मतलब हाई नोट्स का मतलब दो, अभी तो फिलहाल दो हज़ार के नोट्स हैं, तो उस समय पाँच सौ हज़ार के नोट ज़्यादा यूज़ करते थे। तो उसके कारण जब जब डीमोनेटाइजेशन हुआ तो उसमें फिर लोग मतलब रियल स्टेट को काफ़ी बड़ा जो है धक्का देखने को मिला और एक किफ़ायती घर जो एक धारणा थी सबके लिए कि एक गरीब के लिए भी एक सस्ता घर हो सके, क्योंकि अगर ब्लैक मनी मार्केट में रहेगी तो रियल स्टेट के प्राइस बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं और सबसे ज़्यादा ब्लैक मनी जो जो सर्कुलेट करती है दोस्तों, वो कहीं ना कहीं अगर बात करें रियल स्टेट में ही जो सबसे ज़्यादा जो हमें देखने को मिलती है। तो उससे एक आम आदमी को बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट मिला, रे, रेट्स डाउन हो गए और इससे फिर एक आम आदमी भी जो है जो बेसिकली जो है घर खरीद सकता था। फिर समांतर अर्थव्यवस्था का फटना, यानी जिससे फिर अब ये भी हुआ कि समांतर अर्थव्यवस्था में जो पैसे मतलब जो थे वो भी चीज़ें कम हुई और साथ में कहीं ना कहीं तस्करी, आतंकवादी, जासूसी जैसी गतिविधियों पे भी इस डिमोनेटाइजेशन से कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत जो हमें रोक जो है देखने को मिली। फिर आतंकवाद के वित्त पोषण की जांच भी करना, ये पड़ोस मतलब कि जो ड्रग कंट्रोलर जो होते हैं, जो जो ड्रग मतलब आप देखा होगा ट्रायंगल एक बना होता है अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया का, तो उस पर भी काफ़ी ज़्यादा जो है लगाम कर, लगाई गई और ड्रग्स और साथ में आतंकवाद के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा मतलब कि एक तरह से बोल सकते हैं काफ़ी अच्छे से जो है अगर हम बात करें तो लगाम हमें जो है यहाँ पे जो है देखने को मिली। फिर इसके बाद हमें ये भी देखने को मिला कि इस वर्ष जो प्रकाशित अगर हम बात करें दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार सोलह के पाँच सौ रुपये के मूल्य के और मतलब ये सारी चीज़ों की बात करें तो हमें ये देखने को मिलता है कि कहीं ना कहीं ब्लैक मनी के अंदर कहीं ना कहीं उच्च जो किस्म की जो हाई वैल्यू के जो नोट्स होते हैं वो सबसे ज़्यादा जो जिम्मेवार होते हैं। तो जैसे कि आज के समय अब भारत ने भी दो हज़ार रुपये का जो है नोट, हालांकि बड़ा नोट जारी कर दिया, डबल जारी कर दिया है, तो ये काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं इसमें कि कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में जो है इसमें भी जो है मतलब कि काफ़ी ज़्यादा मतलब ब्लैक मार्केटिंग जो है इसमें बेसिकली जो है हो सकती है। फिर साथ में सॉफ्ट मनी का उछाल आया। सॉफ्ट मनी का मतलब ऑनलाइन मनी, जो भुगतान के अन्य तरीके होते हैं जैसे फ़ोन पे, ट्रांजैक्शंस, ये सब ई वॉलेट के थ्रू मतलब चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ और कहीं ना कहीं अगर बात करें तो हमारी इकोनॉमी को काफ़ी बड़ा एक हमें एक पॉजिटिव वे में जो हमें चीज़ें जो है देखने को मिली। तो दोस्तों ये था एडिटोरियल ओवरऑल। आई होप आपको कुछ अच्छा लगा होगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you.